नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर Amit Maheshwari. मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड का। हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग करती है, एक्सपोर्ट करती है और आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम और डीलरशिप शोरूम है। हजारों की संख्या में एसोसिएट्स और एफएलबी हमारे साथ काम करते हैं। ध्यान रखिएगा, बड़े लक्ष्यों को हासिल करने के लिए आपको बड़ी टीम की जरूरत होती है, लेकिन बड़ी टीम आपके साथ बेहतर परफॉर्म करे उसके लिए कुछ ऐसे गुण हैं, यदि वो गुण आपके अंदर हुए तो आप भी एक बड़ी टीम, बड़ी कंपनी, बड़ा ब्रांड बिल्ड कर सकते हैं। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं सात ऐसे की पॉइंट, अगर आप उनको अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करते हैं तो आप भी बिलियन डॉलर कंपनी बना सकते हैं। वो एक स्टेटमेंट मैं कई बार मेरे ट्रेनिंग प्रोग्राम में बोलता हूं, if you are a best driver in the world you can drive one car at a one time. If you are a best driver in the world, you can drive one car at a one time. But if you are a best manager to manage the team of driver, then your managed driver can drive thousands of car. अगर आप विश्व के बेहतरीन ड्राइवर भी हैं ना, तो एक समय पर एक ही गाड़ी ड्राइव कर सकते हैं, चाहे वो फार्मूला वन क्यों ना हो। लेकिन अगर आप एक बेस्ट मैनेजर हैं जो दुनिया के बेस्ट ड्राइवर्स की टीम को मैनेज कर सके, तो आपके द्वारा मैनेज किए हुए ड्राइवर हजारों गाड़ियां एक समय पर चला सकते हैं। इसीलिए ज़रूरत है एक बिलियन डॉलर कंपनी बनाने के लिए बेहतरीन टीम बनाने की। अब बेहतरीन टीम जब आप बनाएंगे तो बेहतरीन लोगों को कैसे हैंडल करना है और कैसे अपने लक्ष्यों को, ज्वाइंट लक्ष्यों को हासिल करने के लिए उन्हें अपने साथ जोड़े रखना है। तो आज हम बात करेंगे how to deal with employee effectively. अपने एम्प्लॉयज के साथ इफेक्टिवली कैसे डील करें ताकि वो बेहतर रिजल्ट आपको प्रोड्यूस करें। नंबर वन, कम्युनिकेट क्लियरली। अभी प्रॉब्लम क्या है कि हम किसी भी एम्प्लॉय को कोई काम सौंपते हैं, कोई जिम्मेदारी सौंपते हैं, तो उस जिम्मेदारी से संबंधित सारी बातें एक्सप्लेन नहीं करते कि काम कैसे करना होगा, कितनी समय अवधि में करना होगा, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होंगी, उसकी ड्यूटीज़ क्या होंगी, किस चीज़ का उसे ध्यान रखना होगा, कौन-कौन सी बातों को अवॉइड करना होगा। जब आप किसी भी प्रोडक्ट या किसी भी सर्विस या किसी भी टास्क को लेकर अपने एम्प्लॉय को हर एक चीज़ ठीक तरीके से डिफाइन करते हैं ना, तो वो बेहतर तरीके से परफॉर्म कर पाते हैं, क्योंकि क्लियरली उनको ये पता होता है कि क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उनके पास हैं और किस तरह से उन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को पूरा कंप्लीट करना है। इसीलिए ज़रूरत है आप कम्युनिकेशन स्किल्स को डेवलप करें और अपने एम्प्लॉयज़ को ठीक तरीके से गाइड करें कि काम करना क्या है और कैसे करना है। उसके बाद बी रिस्पेक्टफुल, दूसरे व्यक्ति का भी सम्मान करें ताकि वो भी आपका दिल से सम्मान करे। दोस्तों ध्यान रखिएगा, अगर आप अपनी कंपनी के बॉस हैं और आप बहुत एग्रेसिव हैं तो ये हो सकता है कि कुछ लोग आपके सामने आपको देखकर आपका सम्मान करें, लेकिन अगर आप डाउन टू अर्थ हैं, आप अपने एम्प्लॉयज़ का सम्मान करते हैं, तो वो भी अपनी हृदय की भावनाओं से आपका सम्मान करेंगे। इसीलिए बी रिस्पेक्टफुल, सम्मान दें और सम्मान लें। जितना ज़्यादा आप अपने एम्प्लॉयज़ का सम्मान करेंगे, उतना दिल से वो आपके लक्ष्यों को, कंपनी के लक्ष्यों को हासिल करने के लिए निरंतर प्रयास करेंगे। उसके बाद प्रोवाइड फीडबैक। अभी कई बार क्या होता है कि कोई एम्प्लॉय कोई काम कर रहा है, उससे कोई गलती हो गई या उसने कुछ बेस्ट अचीव किया या एक एवरेज अचीव किया, उसके बिहाफ पर, उसके द्वारा किए गए काम पर आप फीडबैक नहीं देते हैं, तो अपने एम्प्लॉय को उसके द्वारा किए गए काम का फीडबैक जरूर दें कि कैसा रिजल्ट आया है और कैसा आने की संभावना थी, या बेहतर आया या कम आया या एवरेज आया, ये सब कुछ आपको बताना जरूरी है। साथ ही साथ एम्प्लॉय का फीडबैक लेने का भी अपने मन में एक स्पेस बनाएं। आप भी देखें कि क्या फीडबैक आपका एम्प्लॉय देता है, ताकि आप क्या चीज़ आप अच्छे से अपग्रेड कर सकते हैं, अपनी चीज़ को अपडेट कर सकते हैं, ताकि बेहतर रिजल्ट हासिल किए जा सकें। तो फीडबैक देना जितना इंपॉर्टेंट है, उतना ही इंपॉर्टेंट अपने बारे में, कंपनी के बारे में, प्रोडक्ट के बारे में, क्लाइंट्स के बारे में फीडबैक लेना भी ज़रूरी है। बी अप्रोचेबल। अभी कई बार देखा गया कि कंपनी के जो ओनर होते हैं ना, या बॉस होते हैं, या सीईओ होते हैं, कंपनी का डायरेक्टर होते हैं, वो अपने एम्प्लॉयज़ के लिए अप्रोचेबल नहीं होते। मतलब उनके एम्प्लॉय उनसे संपर्क कर ही नहीं पाते सीधा, कहीं ना कहीं किसी मीडिएटर के थ्रू, किसी मैनेजर के थ्रू, किसी और एम्प्लॉय के थ्रू वो इन्फॉर्मेशन वहाँ तक पहुँचती है और बात वैसे पहुँचती है जैसे वो व्यक्ति पहुँचाना चाहता है, ना कि वैसे जैसे वो एम्प्लॉय बताना चाहता है। इसीलिए अपनी टीम में, अपनी टीम के साथ अप्रोचेबल रहें ताकि वो आपको संपर्क आसानी से कर सकें। ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा अगर आप अपने बड़े लक्ष्यों को हासिल करना चाहते हैं। नेक्स्ट, एड्रेस कॉन्फ्लिक्ट्स। अभी कई बार क्या होता है, जब आपकी टीम में बुद्धिजीवी लोग काम कर रहे हैं ना, तो हर एक व्यक्ति का विचार हर एक बात पर सेम नहीं होगा, या विचारों का मतभेद भी हो सकता है, मतलब विचार आपस में कॉन्फ्लिक्ट भी कर सकते हैं। ऐसी अवस्था में किसी भी तरह का कॉन्फ्लिक्ट है, उसको सॉल्व करना, उसको दूर करना, उसके बारे में क्लैरिटी लाना, ये एक बिजनेस ओनर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो ये जरूर ध्यान रखें कि जब बुद्धिजीवी लोग आपके साथ काम करेंगे तो कॉन्फ्लिक्ट तो आएंगे ही, लेकिन उन कॉन्फ्लिक्ट्स को क्लियर करना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ताकि ठीक तरीके से टीम परफॉर्म कर सके। प्रोवाइड सपोर्ट। आप जो भी काम करना चाहते हैं, जो भी लक्ष्य हासिल करना चाहते हैं या अपनी टीम से हासिल करवाना चाहते हैं, उससे संबंधित सपोर्ट अपने टीम को ज़रूर दें, क्योंकि बेहतर सपोर्ट के ज़रिए ही वो ठीक तरीके से लक्ष्य को हासिल करने के लिए प्रयास कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए आपके पास डिजिटल मार्केटिंग की टीम है, लेकिन उनके पास प्रॉपर सपोर्ट नहीं है। जैसे कभी इंटरनेट बंद हो जाता है, कभी चार्जर नहीं मिलता, कभी लैपटॉप ऑफ है, कभी लाइट का बैकअप नहीं है, तो उनको जो काम करने से संबंधित सपोर्ट चाहिए वो सारी सपोर्ट प्रोवाइड करना एक कंपनी के सीईओ, डायरेक्टर, ओनर, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो आप सपोर्ट ज़रूर प्रोवाइड करें। जितनी बेहतर सपोर्ट आप प्रोवाइड करेंगे उतना बेहतर रिजल्ट आप ड्राइव करेंगे। उसके बाद रिकॉग्नाइज अचीवमेंट्स। आपके एम्प्लॉइज जो होते हैं ना, वो काफ़ी सारे अचीवमेंट्स आपके लिए करते हैं। ध्यान रखिएगा, दुनिया का एक सीधा सा नियम है, हर व्यक्ति एप्रिसिएशन चाहता है। यदि उसने कोई सराहनीय कार्य किया ना, तो उस कार्य से संबंधित सराहना उसको जरूर दें। अचीवमेंट्स को जब आप सेलिब्रेट करते हैं ना, तो व्यक्ति बहुत खुश होता है और दिल से आपके साथ काम करता है। अगर आप इन सेवन पॉइंट्स को अपनी कंपनी में अपनी टीम के साथ इंप्लीमेंट करते हैं तो आपकी टीम बेहतर रिजल्ट प्रोड्यूस करने के लिए निरंतर आपके साथ रहेगी। इसके अलावा बिजनेस से संबंधित आपके मन में कोई भी प्रश्न है या आपको लगता है कि ये एक और आइडिया हो सकता है सर, अगर ये भी हम कर लें तो शायद हमारी टीम और बेहतर परफॉर्म करेगी, वो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसके अलावा कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले, ताकि आप बिजनेस में अपडेट बने रहें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।